Hello everyone, welcome to MsEducationTV। इस वीडियो में आपको class 9 social science का कंप्लीट solved question paper देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी solved question paper की वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो डायरेक्ट गूगल के ऊपर टाइप कर सकते हैं W W W dot MsEducationTV dot com. First question देखिए यहाँ पे, किस ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता मिली? तो इसका राइट answer है 1856 ईस्वी में। ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन टू, किसने कहा कि स्त्री एवं पुरुष का भेद प्राकृतिक नहीं है क्योंकि यह केवल शारीरिक भेद है जो ईश्वर द्वारा मान्य नहीं है? तो किसने कहा यह? स्वामी विवेकानंद ने। तो इसमें सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, उठो जागो और तब तक न रुको जब तक कि तुम अपना लक्ष्य प्राप्त न कर लो, दिया गया कथन किसने कहा? तो ये कहा था स्वामी विवेकानंद ने। डी ऑप्शन राइट होगा। Question four, poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं Dadabhai Naoroji. B option right. Question five, Vande Mataram गीत डैश द्वारा इनकी किसके द्वारा रच जो है रचा गया है? तो ये रचा गया है बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा। A option right. Question six, Jat gazette नामक अखबार का प्रकाशन एवं संपादन किसने किया? चौधरी छोटूराम ने। D option right. Question seven, Bharat का सबसे पश्चिमी देशांतर है कौन है? 68 डिग्री 7 मिनट पूर्वी। A option right. Question eight, क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। तो इसमें डी ऑप्शन राइट होगा, राजस्थान। क्वेश्चन नाइन, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो ये गुजरती है 8 राज्यों से। सी ऑप्शन इसका राइट होगा। Question ten, legal framework order के जरिए डैश के संविधान को बदल डाला। तो किसके संविधान को? पाकिस्तान के। D option right. Question eleven, dash तक सऊदी अरब यानी कि फिलिंग द ब्लैंक्स है, सऊदी अरब में औरतों को वोट देने का अधिकार नहीं था। तो 2015 तक जो है सऊदी अरब में औरतों को वोट देने का अधिकार नहीं था। B option right. Question 22, Zimbabwe को अल्पसंख्यक के शासन से मुक्त जो कब मुक्ति यानी कि स्वतंत्रता मिली? 1980 में। C option right. Question 13, भारतीय संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ तो ये कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946 को। C option right. Question 14, भारतीय संविधान लिखने वाली सभा में कितने सदस्य थे? दो सौ निन्यानवे, two hundred ninety nine. D option right. Next question five, fifteen, Bhimram, Bhimrao Ramji Ambedkar का जन्म कौन से राज्य में हुआ था? तो ये हुआ था मध्य प्रदेश में। D option right. Question 16, Bharat में गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट answer हो जाएगा 26 जनवरी। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है जो स्वतंत्र दिवस है, स्वतंत्रता जो दिवस है ये कब मनाया जाता है, तो इसका answer आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नॉर्मल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, क्वेश्चन सेवनटीन, भारत के नाग, न, भारत के नगरीय क्षेत्र में प्रतिदिन प्रति व्यक्ति जो है कितनी कैलोरी की सिफारिश की जाती है? तो नगरीय की पूछी है इसने, शहरी की, शहर की, तो ये होती है 2100 कैलोरी, ये ऑप्शन राइट। क्वेश्चन एटीन, भारत में सबसे अधिक गरीबी वाला जो राज्य है वो कौन सा है? तो वो है बिहार, सबसे ज़्यादा जो गरीबी है बिहार में है, ये ऑप्शन राइट। क्वेश्चन नाइनटीन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कितने प्रतिशत जनसंख्या गरीबी रेखा से नीचे की श्रेणी में है? तो ये है इक्कीस दशमलव नौ प्रतिशत, twenty one point nine percent. Question twenty, Swarna Jayanti Gram Swarozgar Yojana का आरंभ हुआ, कब हुआ था ये? 1999 में, डी ऑप्शन राइट। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ट्वेंटी वन, क्रांतिकारियों के मुख्य उद्देश्य क्या थे? दो नंबर का क्वेश्चन है। ब्रिटिश सरकार का अस्तित्व समाप्त करके पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करना, युवाओं में राष्ट्रीय चेतना जागृत करना, लोकतंत्र की स्थापना करना, व्यवस्था में बदलाव करना। क्वेश्चन ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में नेताजी सुभाष चंद्र बोस एवं आजाद हिंद फौज का क्या योगदान था? तो देखिए भारत की पहला जो है युवाओं को संगठित करना, नेता ने हिंदू, नेताजी ने हिंदू मुसलमान सिख सभी को सेना में समान रूप से जो है भर्ती किया ताकि उनमें देश प्रेम की भावना उत्पन्न हो। अंग्रेजों को भारत छोड़ने के लिए जो मरबूर, जो है मजबूर कर दिया। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, भारत में विभिन्न प्रकार की पाए जाने वाली वनस्पतियों के नाम लिखिए। तो इसका आंसर है उष्णकटिबंधीय वर्षावन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, मैंग्रोव वन और पर्वतीय वनस्पति। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर, जनसंख्या वृद्धि एवं जनसंख्या परिवर्तन के बीच अंतर बताइए। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे जनसंख्या वृद्धि। तो जनसंख्या वृद्धि से तात्पर्य किसी क्षेत्र में निश्चित अवधि के दौरान होने वाले लोगों की जो है जन्मे, यानी कि होने वाले जो लोगों की संख्या में वृद्धि से है, यानी कि उनमें जो है कितनी वृद्धि हुई है। इसमें पिछली जनसंख्या को बाद की जनसंख्या में बढ़ाकर व्यक्त किया जाता है। वृद्धि को संख्या के रूप में जो है प्रकट किया जाता है। जनसंख्या परिवर्तन, तो जनसंख्या परिवर्तन से तात्पर्य किसी क्षेत्र में निश्चित अवधि के दौरान जनसंख्या में वितरण, संरचना या आकार में परिवर्तन से है। जनसंख्या परिवर्तन तीन प्रक्रिया जो है प्रक्रियाओं के आपसी संयोजन के कारण होती है, जन्म दर, मृत्यु दर और प्रवास। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, लोकतंत्र पक्ष में दो तर्क दीजिए। तो सभी नागरिकों को समानता का अधिकार, अधिक जवाबदेही वाली शासन। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, पालमपुर में खेती और श्रमिकों की मजदूरी न्यूनतम मजदूरी से कम क्यों है? क्योंकि देखिए पालमपुर में खेती और श्रमिकों की मजदूरी न्यूनतम मजदूरी से कम है क्योंकि वहाँ खेती की आधुनिक विधियों का प्रयोग किया जाता है, जिससे वहाँ अधिकतर काम मशीनों द्वारा किए जाते हैं। यहाँ मजदूरों की मांग कम है, अर्थात कम मजदूरों को ही खेतों में काम पे जो लिया जाता है तथा अधिकतर मजदूर बेकार रहते हैं, जिससे उनमें मजदूरी करने के लिए प्रतिस्पर्धा पाई जाती है। इसलिए पालमपुर में जो खेती और श्रमिक जो है उनकी न्यूनतम मजदूरी से भी जो है कम मजदूरी है।
क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, उदारवादी कौन थे, उनकी मुख्य मांगे क्या थी? तो उदारवादी के मुख्य नेता थे महादेव गोविंद रानाडे, दादाभाई नौरोजी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, सोमेश चंद्र दत्त, गोपाल कृष्ण गोखले और बाकी और भी बहुत सारे थे। ये सभी नेता ब्रिटिश सरकार से संबंध बनाए रखने के पक्ष में थे तथा उदार व नरमपंथी थे। इनकी मुख्य मांगे थी नमक पर कर, नमक पर कर में कमी की जाए, न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग किया जाए, सामान्य तथा तकनीकी शिक्षा में विस्तार किया जाए, सेना में भारतीयों की उच्च पदों पर नियुक्ति की जाए। क्वेश्चन ट्वेंटी एट, भगत सिंह की भारत की आज़ादी में क्या भूमिका है? तो देखिए यहाँ पे बहुत जो है भूमिका है। भगत सिंह ने लाला लाजपत राय की हत्या का बदला एक अंग्रेज पुलिस अफसर की हत्या करके लिया। इसके बाद वे दुर्गा भाभी के साथ कलकत्ता पहुंचे। वहां उन्होंने बम बनाने की विधि सीखी और वापस अपने क्षेत्र में लौटकर बम बनाने की फैक्ट्री स्थापित कर ली। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में जब सार्वजनिक सभा और औद्योगिक विवाद बिल पर बहस हो रही थी तो भगत सिंह ने वहां दो बम गिरा दिए। उन्होंने वहां से भागने का प्रयास नहीं किया और वहीं खड़े रह गए। पुलिस ने चारों तरफ से उन्हें घेर लिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया। अंत में कई सारे केसों के तहत भगत सिंह को फांसी की सजा दी गई। उन्होंने भारतवासियों को अपने क्रांतिकारी गति-, गतिविधियों के द्वारा एकजुट किया। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, गंगा की दो मुख्य धाराओं के नाम लिखिए, ये कहाँ एक दूसरे से मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती है? तो गंगा नदी की दो मुख्य धाराएं हैं, भागीरथी और अलकनंदा। ये उत्तराखंड के देवप्रयाग नामक स्थान पर एक दूसरे से मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती है। क्वेश्चन थर्टी, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं? तो भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक हैं अक्षांश, ऊंचाई, वायुदाब, पवन तंत्र, समुद्र से दूरी, महासागरीय धाराएं, उच्चावच लक्षण। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी वन, हमें संविधान की जरूरत क्यों है? क्यों जरूरत है हमें? तो लोकतांत्रिक सरकार का निर्माण और उसके कार्य तय करने के लिए, सरकार के विभिन्न अंगों के बीच अधिकार क्षेत्र तय करने के लिए, नागरिकों के अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए, सरकार को अपनी शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए, एक न्यायपूर्ण समाज की स्थापना के लिए संविधान होना जरूरी है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए केस स्टडी टाइप की क्वेश्चन दे रखी है, यहाँ पे एक स्टेंजा दे रखा है, यानी कि इसको आपको पढ़ना है, रामू की केस स्टडी। ये जो है पाँच नंबर का क्वेश्चन है। वीडियो को पॉज करके आराम से जो इसको पढ़ लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट लेके आप इसको पढ़ सकते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है, कृषि एक मौसमी क्रिया क्यों है? तो कृषि एक मौसमी क्रिया है क्योंकि इसमें वर्ष के कुछ महीनों को काम जो है महीनों का काम होता है, जैसे कि बिजाई, कटाई, निराई आदि। वर्षा के कुछ शेष महीनों में काम नहीं होता, इसलिए कृषि एक मौसमी क्रिया है। क्वेश्चन टू, रामू वर्ष के लगभग चार महीने बेरोजगार क्यों रहता है? तो कृषि कार्य की मौसमी प्रक्रिया के कारण वह वर्ष में फसल तैयार होने और पकने तक की अवधि के दौरान लगभग चार महीने बेरोजगार रहता है। थर्ड है, रामू जब बेरोजगार होता है तो वह क्या करता है? रामू जब दूसरे कार्यों में काम की जो है तलाश करता है, कभी-कभी उसे ईंट भट्टे में या गांव में चल रही निर्माण कार्यों में भी काम मिल जाता है। फोर्थ है, रामू के परिवार में पूरक आय कौन प्रदान करता है? तो पूरक आय जो प्रदान करता है वो कौन है? सोमू।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे केस स्टडी इंग्लिश में दे रखा है, इस इंग्लिश में अगर आप पढ़ना चाहें तो इंग्लिश में भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं, देखिए क्वेश्चन थर्टी थ्री, दिए गए आलेख को ध्यान से पढ़ें और पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है। तो इसमें देखिए सऊदी अरब में नागरिक अधिकार, तो वीडियो को पॉज करके या फिर आप जो इसका स्क्रीनशॉट लेके इन पॉइंटों को आराम से आप पढ़ सकते हैं। अब इस जो है इससे रिलेटेड जो पहला क्वेश्चन है, सऊदी अरब में किस प्रकार की सरकार है? तो सऊदी अरब में जो है किस प्रकार की सरकार है? राजशाही, राजशाही सरकार है। क्वेश्चन टू, सऊदी अरब का राज्य और धर्म क्या है? तो इसका राज्य धर्म है इस्लाम, ठीक है, याद रखना मुस्लिम, मुसलमान, आप कह सकते हैं यहाँ पे मुसलमान, ठीक है, इस्लाम जो है धर्म है इनका। थर्ड है, सऊदी अरब में महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार है? नहीं है, उनको जो है समान अधिकार नहीं है। और लास्ट वाला है, मीडिया शाह की मर्जी के खिलाफ कोई खबर दे सकती है? नहीं दे सकती। तो इसमें दोनों में क्या आएगा? नहीं। नेक्स्ट यहाँ पे इंग्लिश में दे रखा है, अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहें तो यहाँ पे आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन थर्टी फोर, ये जो है पाँच नंबर का क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी ने सरदार पटेल के बजाय नेहरू को क्यों चुना? क्या आप अपने जो है उनके निर्णय को उचित मानते हैं? और में है कि भारत छोड़ो आंदोलन की उत्पत्ति एवं प्रसार की जो है व्याख्या कीजिए। ठीक है, ये मैं अलग से वीडियो में प्रोवाइड कराऊंगा, लेंथी क्वेश्चन है। थर्टी फाइव का, भारत के प्रमुख भू आकृतिक विभाग कौन से है? हिमालय क्षेत्र तथा प्रायद्वीपीय पठार के उच्चावच लक्षणों में क्या अंतर है? इसी की ओर में भारत के उत्तरी मैदानों का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट थर्टी का, हमें संसद की आवश्यकता क्यों होती है, यानी कि हमें संसद की जो जरूरत है क्यों पड़ती है। इसी की ओर में है प्रधानमंत्री के अधिकार कौन कौन से हैं। नेक्स्ट है, बेरोजगारी शब्द की आप जो है आप कैसे व्याख्या करेंगे? शिक्षित बेरोजगारी भारत के लिए एक विशेष समस्या क्यों है? इसी की ओर में मौसमी और प्रच्छन्न बेरोजगारी में अंतर बताइए, दोनों में जो है क्या अंतर है। नीचे यहाँ पे देखिए मैप स्टार्ट हो गया, मानचित्र, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे, ये आपको जो है पता होना चाहिए, ठीक है। पेरियार जो है ये आपका केरल में है। चिल्का झील उड़ीसा में है। मौसिनराम ये आप मेघालय में है। जूनागढ़ ये आपका गुजरात में है। क्रांतिकारी आंदोलन का केंद्र काकोरी यूपी में है। अब इनको मैप में दिखाना है तो मैं आपको नीचे मैप भी दिखा देता हूँ। तो ये देख लीजिए, यहाँ पे आपको मैप दिख रहा होगा। सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसमें जो सबसे पहला है पेरियार। पेरियार जो है ये कहाँ पे आपका? केरल में। तो पेरियार आपका जो है यहाँ पे केरल में है, मैं नीचे निशान लगा दिया है, ये पहले वाले का है, फर्स्ट का। दूसरा है यहाँ पे नेक्स्ट है चिल्का झील। चिल्का झील उड़ीसा में है, तो उड़ीसा में यहाँ पे जो है चिल्का झील है, ये सेकंड वाला है, ठीक है, याद रखना सेकंड। थर्ड है यहाँ पे मौसिनराम मेघालय। मौसिनराम जो आपको ये छोटा सा दिख रहा होगा इसके अंदर है, यहाँ पे ऊपर जो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ये थर्ड वाला आंसर है।
नेक्स्ट चलते हैं फोर्थ। फोर्थ है जूनागढ़। जूनागढ़ आपका गुजरात में है। ये यहाँ पे जो है लगभग इधर आप लिख सकते हैं, ये फोर्थ का रहेगा। और लास्ट में है क्रांतिकारी आंदोलन का केंद्र काकोरी। काकोरी जो है ये यूपी में है, तो यहाँ पे जो है ये फाइव वाला रहेगा। तो ये सभी मैंने आपको बता दिए हैं। यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। आपको बताना है भगत सिंह का जन्म कब हुआ, ठीक है। ये कमेंट में जो है आपको भगत सिंह का जो जन्म है ये कब हुआ था, ज़रूर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नॉर्मल सा क्वेश्चन आप सभी को पता होगा। यदि आपको और भी सोल्ड question paper की वीडियो देखनी है तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो डायरेक्ट गूगल के ऊपर टाइप कर सकते हैं W W W dot MsEducationTV dot com. यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.